नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो, आदाब। मेरा नाम है शुभ मिर्ज़ापुरिया और आप सुन रहे हैं the social intercourse. और आज हमारी गेस्ट के तौर पे आई हैं अपनी दिल की बात करने Nandita बोस।
बहुत बहुत स्वागत है Nandita तुम्हारा मेरे शो में जिसका नाम है the social intercourse. और मैं शुभ मिर्ज़ापुरिया जो तुम्हारा बहुत बहुत स्वागत करता हूँ।
Thank you. Thank you Shubhendu, thank you.
And welcome welcome. And मुझे बहुत खुशी है कि तुम आज उन लोगों की आवाज़ बनोगी, अपने दिलों की बात रखोगी जो कई लोग रखना चाहते हैं लेकिन हिम्मत नहीं कर पाते, क्योंकि इंडिया में मैंने देखा है कि हिम्मत करना बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत सारे रीजंस आ जाते हैं, या कभी जो हिम्मत नहीं करता तो उनकी बातें दबा दी जाती है। तो तो मुझे बहुत खुशी है Nandita, और मैं अपने शो के बारे में बताना चाहता हूँ कि ये जो podcast है वो आम लोगों के जज्बातों को लेकर आता है और ऐसे उनके दिलों में जो उनके दिलों में जो बातें छुपी रहती है जो वो रखते हैं।
बिल्कुल। हाँ जी।
एंड मुझे खुशी है कि तुम उन इस शो में अपने उन दिलों की बात लेके आओगी और रखोगी, और मुझे पता है कि तुम रखोगी क्योंकि तुमने ये जो मेहनत की है, ये जो तुमने तुम्हारी जो मेहनत रहा है पूरे तुम्हारी life में, तुमने जो स्ट्रगल किया है, तुमने जो मेहनत किया है और करती आई हो, ये लोगों तक पहुंचना भी बहुत जरूरी है।
बिल-
और जो तुम्हें वो बात बुरी लगती है उस चीज में, उसका भी बहुत बड़ा एक इफेक्ट आया है तुम्हारी life में। और मुझे खुशी हुई है कि तुम उन लोगों की आज आवाज बनने वाली हो जो लोग डरते हैं अपने घर से निकलने को, जो लोग सोचते हैं कि यार अगर मैं ऐसा करूंगा या करूंगी तो कहीं ये लोग ना क्या सोचेंगे और ये क्या सोचेंगे, या कोई मतलब गलती ना हो जाए, डर रहता है। तो तुम्हारे इस आ, इस मोटिव को, इस जो ये तुम्हारा रहा है social के लिए, मतलब एक सोशलाइजेशन करने के लिए जो स्टेप तुमने बढ़ाया है अपनी बात रखने का, उसको मेरा बहुत बहुत सलाम।
हाँ जी। हाँ जी। Thank you Shubhendu, thank you so much.
And Nandita, तुम अपने बारे में बताओ हमारे व्यूअर्स को कि तुम क्या करती हो, तुम्हारा and how you are going through your life.
बिल्कुल। बिल्कुल। अ, मेरा नाम Nandita बोस है और मैं born and brought up Delhi में हुई हूँ।
हम्म
और मैं एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करती हूँ गुड़गांव में, जो दिल्ली के बिल्कुल पास ही है, पता ही होगा सबको। और वहाँ पर मैं एज ए क्वालिटी एनालिस्ट काम करती हूँ।
हम्म बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एंड तुम कोलकाता से बिलोंग करती हो और नहीं एग्जैक्टली, नहीं एग्जैक्टली मेरा मतलब ये है कि जो तुम जो कोलकाता से जो बिलोंग करती हो, बिलोंग इन the sense ये है कि तुम्हारी जैसे लोग जो है बहुत है, जो बंगालीज जो होती हैं लेडीज, वो कोलकाता को बिलोंग करती हैं, जो वो जो है ना, अ, वो अ, मैंने देखा है उनके अंदर एक एक अलग ही तरह का एक वो होता है, क्या कहते हैं, एक अंदर एक मोटिव होता है, एक मोटिवेशनल होती है बहुत ज्यादा अपनी बात रखने के लिए।
<laughs> नहीं नहीं, मैं कोलकाता से नहीं हूँ मैं। <laughs> हाँ जी। अच्छा। हाँ जी, हाँ जी।
तो कहीं ना कहीं मुझे खुशी होगी कि वो कोलकाता वाले भी सुनेंगे इस चीज को, नंदिता बोस को, जो ये ये वहाँ की बॉर्न नहीं है लेकिन आप ही की बेटी है। और बहुत खुशी हो रही नंदिता कि तुम ये बातें रख रही हो। तो
बिल्कुल शुभम जी, इनफैक्ट मैं चाहती हूँ सिर्फ कोलकाता नहीं, पूरा इंडिया प्राउड फील करे। हम सब इंडियंस हैं, हम सब एक हैं।
हाँ, बहुत सही बात बोली है आपने नंदिता। और नंदिता, हम अपना शो आगे बढ़ाते हुए, मेरा सबसे फेवरेट क्वेश्चन है ये, और ये मेरा ये क्योंकि ये social कॉज है और दिल की बातें रखनी है तुम्हें, तो मैं तुमसे ये पूछना चाहता हूँ कि नंदिता बोस को, जो कि दिल्ली में रहती है, और ऐसा उसे क्या क्या ऐसी चीजें लगती हैं, ऐसी क्या बातें लगती हैं जो उसे लगता है कि इस चीज पे अगर काम हो तो कुछ अच्छा हो, सोसाइटी सोसाइटी का भी भला हो और कुछ उसमें इम्पैक्ट आए।
हाँ। हाँ जी। हाँ जी।
मतलब वो कई दिन से काम वो रुका हुआ है, लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, गवर्नमेंट ध्यान नहीं दे रही है, लोग अनसुना कर देते हैं। तो ऐसा क्या है नंदिता बोस को वो बात चुभती है सुई की तरह, वो बात अंदर से झकझोर देती है?
बिल्कुल शिवेंदु, जैसे अभी आपने मुझसे पूछा तो मुझे अभी सबसे ज्यादा फील होता है जो rape केसेस इंडिया में हो रही है, तो मतलब बहुत अपसेट हो जाती हूँ मैं जब टीवी खोलती हूँ और आए दिन कुछ ना कुछ ऐसे दिखने को मिलता है।
हम्म
और सबसे ज्यादा फील होता है कि माइनर गर्ल्स, छोटी छोटी बच्चियों के साथ लोग ऐसे करते हैं। तो मतलब कितनी बार तो मैं न्यूज देखते देखते रोने लग जाती हूँ।
हम्म
और अभी भी शायद बोलते बोलते मैं इमोशनल हो रही हूँ क्योंकि मैं खुद भी एक फीमेल हूँ।
हम्म हम्म हम्म
सो, मुझे लगता है कि it's very very unsafe right now और हमें इसके लिए जरूर कुछ करना चाहिए।
हम्म हम्म
कोई स्ट्रिक्ट लॉ होना चाहिए जिससे कि ये चीज, मैं ये तो नहीं कहूंगी कि बंद हो जाएगी, ऑब्वियसली वर्ल्ड में दूसरी जगह भी होती है, बट लॉ अगर स्ट्रिक्ट होगा तो लोगों के अंदर एक डर जरूर होगा जो कि शायद अभी है नहीं।
हम्म हम्म हम्म
और जैसे मैंने बोला है कि मैं दिल्ली से बिलोंग करती हूँ, तो सबको पता ही होगा कि दो हज़ार बारह में निर्भया केस हुआ था, जो कितना हॉरिफाइंग था।
हम्म हम्म
जब भी हम उस चीज को याद करते तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
बिल्कुल सही बात है। और मुझे लगता है वो ऐसा एक दिन था जिस दिन पूरा इंडिया एकदम से खड़ा हुआ था इस बात के लिए कि अब बस, अब और नहीं हो सकता इतना, मतलब हमारे देश की बेटियों के साथ इतना गंदा हो रहा है, इतना गलत हो रहा है।
बिल्कुल।
और ये जो हो रहा है इस पे पट्टी बांध के चलना अब और नहीं हो सकता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। और स्पेशली मुझे और एक चीज़ बहुत फ़ील हुआ था कि निर्भया केस में जस्टिस मिलने में, हालाँकि अ, उनके पेरेंट्स को मिला, उनकी माता श्री आशा देवी को मैं टीवी में देखती थी और वो अ, कभी भी कोई rape केसेज़ होती है, वो मैम ज़रूर आती है टीवी में और वो दूसरी बच्चियों के लिए भी बहुत बोलती है।
हम्म हम्म
बट उस माँ पे क्या गुज़री होगी, उसको आठ साल लगे बेटी के जस्टिस पाने में।
हम्म हम्म
तो ये चीज़ मतलब बहुत ही, एक तो आपके साथ ऐसा गलत हुआ है, उसके बाद इतने लंबे कोर्ट केसेज़ जो आठ आठ दस दस साल जस्टिस पाने में लगते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो इस चीज़ पे हमें कुछ सोचना चाहिए, बहुत ज़्यादा कि I am sure अगर हम गवर्नमेंट इसके लिए कुछ करेगी तो I am sure चीज़ें काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगी।
हम्म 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 हम्म, हम्म। और अभी कुछ साल पहले मुझे अ, ध्यान है डॉक्टर प्रियंका रेड्डी का भी एक केस हुआ था।
एग्ज़ैक्टली, मैं यही बोलने वाली थी कि वो लड़की देखो, जैसे आप भी एक डॉक्टर हो शुभेंदु, आप समझ ही सकते हो कि डॉक्टर्स you know अपने ड्यूटीज़ के लिए you know odd hours में भी you know काम करना पड़ता है and we are proud of them.
जी जी जी।
Even इस कोविड सिचुएशन में हमारे डॉक्टर्स जो हमारे लिए कर रहे हैं, तो प्रियंका रेड्डी बेचारी रात को नौ बजे आ रही थी, उसकी ड्यूटी थी।
हम्म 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 हम्म
एक तो ये भी चीज़ में है सोसाइटी में कि लड़की रात को क्यों निकल निकल रही है, you know लोग बहुत जज करने लग जाते हैं एक लड़की को। तो मैं लोगों से प्लीज विनती करूंगी कि ऐसे मत कीजिए।
हम्म
हाँ, वो एक लड़की डॉक्टर थी जो you know society के लिए बहुत अच्छा आगे हमारे लिए कुछ कर सकती थी और वो बहुत ही पेनफुल था जब मैंने उसकी पिक्चर्स देखी कि उस लड़की के साथ ऐसा rape हो गया और उस, उसको जला के मतलब फेंक दिया गया था।
हम्म,
मतलब क्या गुजरी होगी उसकी फैमिली पे, जब हम लोग ही बोलते बोलते उन्हें इमोशनल हो जाते हैं तो आप सोचो।
हम्म, बिल्कुल सही बात है।
बट मुझे बहुत अच्छा लगा था जो हैदराबाद पुलिस ने किया था, तो ऐसा ही कुछ होना चाहिए।
और मैं तो
जैसे देखा मतलब उनको गन डाउन कर दिया था तो बहुत खुशी हुई थी।
हम्म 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 हम्म।
एटलीस्ट उनके माता पिता को इतना लंबा वेट नहीं करना पड़ेगा जस्टिस के लिए।
और वो बिल्कुल सही बात है। और बिल्कुल मेरे को ये सही लगा कि वही बात है कि जब कानून कहते हैं ना कानून के हाथ लंबे होते हैं, तो ऐसे केस में कानून के हाथ कहाँ चले जाते हैं। मतलब एक लड़की दिन दहाड़े दिन दहाड़े तो नहीं, रात में हुआ था ये केस, और वो पास में पुलिस चौकी भी थी।
हाँ, बिल्कुल।
और उस ऐसे केस में मतलब वहां के लोग, वहां के जो क्रिमिनल्स हैं उनको कोई डर नहीं है। और
कोई डर नहीं है, बिल्कुल सही कहा शुभेंदु आपने, कोई डर नहीं है। ये डर चीज होनी चाहिए क्रिमिनल्स में ना, कि उनको लगे कि नहीं ऐसा कुछ करेंगे तो बस वो बचेंगे नहीं।
हम्म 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 हम्म
तो यही चीज मैं कहना चाहूंगी कि कोई स्ट्रिक्ट लॉ हो और ये चीजें बंद तो नहीं होंगी, बट I am sure कम तो हो ही जाएंगी, क्योंकि I am sure world में दूसरी जगह भी हो रही है, सिर्फ इंडिया में नहीं हो रही है, बट बाहर स्ट्रिक्ट लॉ है।
हम्म हम्म hmm
इस चीज में मैं इस्लामिक कंट्रीज को अच्छा कहूंगी, जहां पर इन सब चीजों के लिए बहुत स्ट्रिक्ट लॉ है, तो हमें भी कुछ करना चाहिए।
हम्म हम्म, बिल्कुल सही बात है। हम्म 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 हम्म। लेकिन अ, तुम अ, दिल्ली में रहती हो एंड दिल्ली का जैसे तुमने बताया कि तुम दिल्ली में रहती हो, तुम्हें भी डर लगता है बाहर निकलने में।
हाँ जी।
तुम शायद द्वारका द्वारका की तरफ ऐसे।
<chuckles> हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ।
जी। तो द्वारका में ही ये शायद निर्भया के निर्भया का केस हुआ था। I think so Dwarka की ही थी वो या वो कुछ ऐसे ही था।
हाँ, नहीं आप बिल्कुल सही कह रहे हो। वो आ, मैंने जो सुना है ऑब्वियसली इस ऐसे केसेस में लड़की के बारे में ज्यादा डिस्कस नहीं किया जाता है और करना भी नहीं चाहिए।
जी। हम्म, हाँ जी।
ऑब्वियसली हाँ, बट हाँ वो कहीं आसपास ही द्वारका के रहती थी और ऑब्वियसली वो अपने फ्रेंड के साथ घूमने गई थी।
हम्म
तो वही क्या हम लड़कियां नहीं घूमने जा सकते? हमें भी तो मन करता है कि हम मूवी देखने जाए, ये वो। और ऑब्वियसली वो रात को बस में आ रहे थे और ऐसे उनके साथ इंसिडेंट हो गया, जो छह लोग थे जिन्होंने इतना इतनी गंदी चीज की, जो कि हम सोच भी नहीं सकते।
हम्म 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 हम्म।
ऐसे शायद हिस्ट्री में ही कभी हुआ होगा। हमें पता है कि कैसे हुआ था, जैसे मतलब ऑब्वियसली मैं ये शो में बोल नहीं पा रही, मतलब जैसे रॉड के साथ हुआ था हमें पता ही है एग्जैक्टली, हाँ।
नहीं नहीं, मैं समझ सकता हूँ, बिल्कुल सही। हम्म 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 हम्म।
तो बहुत ही पेनफुल था वो, ऐसा कभी ना हो किसी के साथ।
और यही बात, बिल्कुल सही बात है। मैं तुम्हारे जज़्बात की कद्र करता हूँ और मैं उस चीज़ को एम्पैथाइज़ कर सकता हूँ कि हाँ, क्या होता है जब एक बेटी के साथ ऐसा होता है और वो बेटी किसी के घर की बहन होती है, किसी की घर की बहू होती है। और और आजकल तो इस तरीके से मैंने देखे हैं, ऐसे केसेस देखे हैं कि छोटे-छोटे बच्चों के साथ हो रहा है बर्बरता।
बिल्कुल।
ये
एग्जैक्टली, कैसे सोच सकते हैं लोग, छोटी बच्ची, क्या उसको भी जज कर रहे हैं कि उसने क्या कपड़े पहने हैं या कौन सी टाइमिंग में वो निकल रहे हैं। तो बच्चे तो भगवान का रूप होता है, ऐसे ही हमारे कल्चर में शायद हम सुनते हुए आ रहे हैं।
हम्म हम्म
तो मतलब कितनी गंदी हरकतें हैं ये, मतलब मुझे तो समझ में ही नहीं आता।
हम्म हम्म हम्म
मुझे तो लगता है माइनर के साथ हो तो सीधे हैंग कर दो ऐसे रेपिस्ट को, उनका तो कोई ट्रायल ही नहीं होना चाहिए।
हम्म, हम्म। तो बिल्कुल सही बात बोला। और तो नंदिता मुझे ये बताओ कि जब इंडियन सोसाइटी में बात आती है लड़कियों के रहन सहन की, कि जब भी कोई भी प्रॉब्लम होती है लड़कियों को लेके, तो हमेशा सबसे पहले यही बात आती है कि लड़कियां रात में क्यों निकलती हैं, लड़कियां छोटे कपड़े क्यों पहनती हैं, लड़कियों को अपना मान मर्यादाओं को समझना चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल। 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन
यही हमें अपनी सोच बदलनी चाहिए शुभेंदु, that is मतलब वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हमें सबसे पहले अपनी सोच बदलनी चाहिए।
हम्म
और मेरे ख्याल से ये स्कूल तो है ही, स्कूल के साथ-साथ हमारे घर की एजुकेशन भी बहुत मैटर करती है।
हम्म हम्म
मैं यही हर माता-पिता को बोलूँगी जो अ, जो भी सुन रहे हैं कि आप लड़के और लड़की में भेदभाव मत कीजिए, जो जेंडर बायस्ड होता है, दोनों इक्वल है, चाहे बेटा हो या बेटी हो, दोनों को अच्छे संस्कार दीजिए।
हम्म हम्म हम्म
और बेटे को भी इस तरह से मत पालिए कि वो कोई स्पेशल है या अलग है, जिससे कि वो लड़कियों को मतलब अलग तरीके से ना ट्रीट करे।
हम्म
फिर उनके दिमाग में ये चीज़ नहीं होगी कि ये लड़की रात को क्यों निकली है या इसने ऐसे कपड़े क्यों पहने हैं, वो कभी ऐसी सोच नहीं रखेगा।
हम्म, हम्म, बिल्कुल सही बात है। हम्म हम्म। अच्छा, तुम इस चीज में गवर्नमेंट को क्या कहना चाहती हो? गवर्नमेंट का कितना रोल है कि क्यों नहीं कंट्रोल कर पा रही है इस चीज को?
मैं यही कहूंगी कि हमारी गवर्नमेंट ज़रूर हेल्प करेंगी हमें, ऐसी बात नहीं है।
हम्म हम्म
हाँ, बस लॉ स्ट्रिक्ट हो जाए। हमारे काफ़ी इम्प्रूवमेंट आई है पिछले चार पाँच साल में, अगर देखें तो बहुत सारी इम्प्रूवमेंट आई है गर्ल्स के लिए। जैसे मैरिटल लॉज काफ़ी आए हैं कि आप ट्रिपल तलाक नहीं कर सकते, ये वो, तो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें लड़कियों के लिए हो रही है। तो इसमें भी मैं यही कहूंगी कि माइनर लड़की का अगर rape हो उसमें तो कोई मतलब सोच ट्रायल ही नहीं होना चाहिए, सीधे हैंग टू डेथ होना चाहिए और उसमें भी स्ट्रिक्ट लॉ होने चाहिए rape केसेस में, जिसमें कि एक रेपिस्ट को डर रहे, उसको ये ना लगे कि मैं निकल जाऊंगा अगर मैं कोई अच्छा वकील लूंगा या कुछ भी ऐसे, you know उसके अंदर डर होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म। और अ, जैसे तुम्हारा दिल्ली में तुम रह रही हो, तुमने बताया, तो तुम्हें दिल्ली का एक्सपीरियंस कैसा लगता है?
हाँ जी। हाँ जी।
तुम क्या सोचती हो दिल्ली के बारे में? क्योंकि जब भी ये होता है कि मैं ये नहीं कहूँगा कि दिल्ली का दिल्ली में क्राइम रेट है, पूरे इंडिया में ही है, कोई बताने की जरूरत नहीं है, कहीं ना कहीं ये क्राइम होते रहते हैं, बर्बरता होती रहती है हमारी बेटियों के साथ।
आ, हाँ जी। हम्म, हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो तुम दिल्ली में रह के कभी कभी ये होता है कि तुम्हें दस बार सोचना पड़ता है दिल्ली में भी कि तुम निकलो इस टाइम पे कि ना निकलो, कोई तुम्हारा पीछा तो नहीं कर रहा है, और तुम और तुम अपना, जहां तक मुझे ऐसा लगता भी है कि तुम इजली आज तुम क्या मतलब बहुत सारी लड़कियां हैं जो इजली लोगों पे विश्वास नहीं करती हैं, तो इस चीज पे तुम्हें क्या कहना है?
बिल्कुल।
मतलब ऐसा इतना ये जो डर बना दिया गया है कि लड़की के लिए, उसके लिए तुम क्या कहना चाहती हो?
<chuckles> बिल्कुल शुभेंदु, आप मैं ये कहूँगी कि मैं टचवुड इस मामले में बहुत लकी हूँ, क्योंकि अ, जो मेरी अपब्रिंगिंग हुई है तो उसमें अ, मेरे पेरेंट्स ने कभी भेदभाव नहीं किया बेटा बेटी में।
हम्म हम्म
हालांकि मेरा अ, खुद का कोई सगा ब्रदर नहीं है, बट फिर भी मैं अपने कजन ब्रदर जैसे मेरे चाचा के बेटे वगैरह है या बेटी है, तो मतलब मैं कहूँगी कि शायद लड़कियां हमारे घर में ज्यादा पैम्पर्ड हुई हैं।
हम्म हम्म
हाँ, तो ऐसा कोई भेदभाव नहीं है इस मामले में, टचवुड मैं बहुत लकी हूँ।
हम्म
और मैं यही चाहूंगी कि बाकी सब भी ऐसे ही व्यवहार करें, लड़के लड़की में कोई भेदभाव ना करे। और जैसे सेफ्टी की बात आप कर रहे हो कि ऑफ कोर्स जैसे मैंने निर्भया के इंसिडेंट बताया, तो उस टाइम पे सिर्फ मैं ही नहीं, दिल्ली में जो मेरे और भी फ्रेंड्स थे, हम सब बहुत डर गए थे, बहुत डर गए थे हम लोग।
हम्म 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 हम्म
और उस टाइम पे सच में बाहर निकलने में डर लगता था, फैमिली के लोग भी बहुत डर गए थे और हमें समझ में आता था कि वो भी अगर घबराते थे कि नहीं रात मत करो, जल्दी आ जाओ, शाम के पहले आ जाओ, तो हम भी समझते थे कि you know माता पिता जो कह रहे हैं हमारे अच्छे के लिए कह रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इतना बड़ा हादसा हो गया एंड ऑल।
हम्म हम्म
तो ये चीज़ ऑब्वियसली इम्प्रूव हो सकती है अ, अच्छी अपब्रिंगिंग से या जो भी कहे। और सेफ्टी मैं कहूँगी दिल्ली में अ, हाँ, पिछले कुछ सालों में सेफ्टी अच्छी हो गई है। टचवुड निर्भया इंसिडेंट के बाद अ, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ अ, भयानक से हुआ है, बट अभी भी पूरी सेफ्टी तो मैं नहीं कहूँगी। जैसे हमें एज ए लड़की बहुत सोचना पड़ता है कि आज अगर बस में जा रहे हैं तो स्लीवलेस नहीं पहनना है, ऐसे नहीं, कोई टच कर देगा। आप समझ रहे हो ना ये सब चीजें। अपनी गाड़ी में जा रहे हैं तो ठीक है, अपने कंफर्टेबल ड्रेसअप करके कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। वो ओपननेस नहीं रह गई है अभी भी।
ये सब चीजें।
अभी भी लगता है कि कहीं ना कहीं अ, चूक है और अभी भी लोगों के अंदर है, मतलब लड़कियों के स्पेशली अंदर जो है डर है कि अ, मतलब हम अ, कहीं भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाएंगे तो हम सेफ होंगे कि नहीं होंगे।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
और लोगों का घूरना, लड़कों का घूरना कैसा है।
घूरना एग्जैक्टली, या you know अपने ब्रदर का हेल्प लेना या अपने कोई दोस्त का या हस्बैंड का कि आप छोड़ दो तो फिर हम ज्यादा सेफ फील करेंगे।
हम्म हम्म
तो मतलब अ, हम क्यों सिर्फ अपने पापा, भाई और अपने मेल फ्रेंड्स या अपने हस्बैंड पे क्यों डिपेंडेंट रहे या अपने कजन ब्रदर्स पे क्यों रहे?
हम्म
मतलब हम क्यों मतलब अपने आप अ, नहीं निकल सकते you know बिना डर के।
हम्म हम्म
तो हमारे घर वालों में भी ये डर नहीं होना चाहिए कि you know हमारी बहन बाहर जा रही है या बीबी जा रही है या you know मतलब फ्रेंड जा रही है, तो उनको भी मतलब इतनी टेंशन नहीं होनी चाहिए।
hmm hmm हम्म हम्म हम्म
तो ये चीज मतलब हम लोग खुल के जी सके, हमें अंदर ये डर नहीं होना चाहिए।
हम्म
और लड़कों को भी ये चीज मतलब मतलब हमारे सोसाइटी में ये माइंडसेट चेंज करना चाहिए कि ऐसे किसी को जज मत करो।
हम्म हम्म
I mean एक रेपिस्ट के बारे में लोग कितना जज करते हैं, क्या बोलते हैं कि इसके घर के संस्कार खराब थे या कुछ थे। लड़की के बारे में जितना आता है कि क्यों वो उस टाइम पे निकली। आप बोलो ना कि लड़का क्यों उस टाइम पे निकला, ऐसा कोई क्यों नहीं बोलता।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। और मैं मेरा ये मानना है और तुम्हें मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये तो मेरी सोच है जो मैं बताने वाला हूँ।
हाँ जी।
मैं तुमसे ये पूछता हूँ क्योंकि तुम एक लड़की हो, तो तुम्हें क्या लगता है कि हमें एक जनरल प्रोटेक्शन आना चाहिए, स्कूल में सिखाना चाहिए कि कैसे हम अपने आप को प्रोटेक्ट करें?
हाँ जी।
क्या हमें एक नॉर्मल तरीके का एक छोटा मोटा हमें एक प्रोटेक्शन सिखाना चाहिए कि हम कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं? क्या हमें स्कूल life में इस चीज का एक सब्जेक्ट होना चाहिए, इस चीज के बारे में प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए?
बिल्कुल, मैं तो सोचती हूँ, मैं तो ये भी कहती हूँ कि अगर अ, स्कूल में सेक्स एजुकेशन इंट्रोड्यूस किया जाए तो क्यों नहीं, है ना।
हम्म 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 हम्म
लोगों को शायद ये चीजें हमारे सोसाइटी में छुपी हुई है, ढकी हुई है, शायद इसलिए भी लोग लोगों में ये ज्यादा है कि अगर वो किसी लड़की को बाहर देखते या कुछ ऐसे ड्रेस में देख लेते हैं तो you know उनको अजीब लगता है कि भाई उसने ऐसा क्यों पहना है, है ना?
हम्म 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 हम्म।
तो मुझे लगता है कि you know एक सर्टेन एज में या एटलीस्ट टीनेजर एज में बॉयज को गर्ल्स की क्लासेस होनी चाहिए।
हम्म
जैसे गर्ल्स के लिए you know उनको एजुकेट करते हैं पीरियड्स के लिए, और बहुत अच्छा लगता है इसके लिए भी देखिए मूवीज आती है एंड ऑल, तो इसमें कोई खराबी नहीं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सही बात।
हाँ, आजकल you know मतलब कोई इस चीज को शर्मा के वो नहीं करता जैसे पहले लोग शर्माते थे, तो इस चीज की भी होनी चाहिए क्योंकि अभी हमें फोकस करना चाहिए। And I am sure even boys भी हमें बहुत सपोर्ट करते हैं, हमारे दोस्त वगैरह या भाई लोग हो, वो भी बहुत डिस्टर्ब है कि क्यों rape केसेस हो रहे हैं। हम सबके घर में माँ बहन है, you know हम सब चाहते हैं कि फीमेल्स प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करके रखें हम इनको, तो वही चीज है।
हम्म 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 हम्म। तुमने सेक्स एजुकेशन की मुद्दा बा- मुद्दा उठाया कि सेक्स एजुकेशन एक ऐसी चीज है जो मैंने देखा है इंडिया में लोग पढ़ाने से भी कतराते हैं, या पढ़ाने वाले जो टीचर्स हैं वो भी ऐसा है कि उनको भी बोलने में शर्म आती है।
हाँ जी। बिल्कुल
और मुझे ऐसा लगता है कि जब सेक्स एजुकेशन का वो चैप्टर आता है, एक बायोलॉजी में खुलता है हमारे life में एट्थ स्टैंडर्ड में, मैंने एट्थ स्टैंडर्ड में मैंने पहली बार पढ़ना शुरू किया था।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बोला।
तो क्योंकि मैं तो एक मेडिकल बैकग्राउंड से रहा हूँ, मेरे फादर भी मेडिकल बैकग्राउंड से हैं, डॉक्टर हैं वो भी, तो मुझे उतना शर्म नहीं आई क्योंकि मैं ये सुनता आ रहा था।
हाँ जी।
बट मैंने एक चीज देखी कि बच्चों को ठीक है, बच्चों के लिए वो नई चीज है जनरल, लेकिन जब टीचर की बात आती है, जब अध्यापक की बात आती है, तो वो अपनी बातों में उसको छुपाने की कोशिश करते हैं, वो उसको जल्दी जल्दी उस चैप्टर को हटाने की कोशिश करते हैं।
हम्म हम्म।
क्या तुम्हें लगता है कि उन अध्यापकों, उन टीचर, उन गुरुओं को क्या उनको भी शर्म आती है इस चीज को पढ़ाने में, उस उनको भी शर्म आती है इस चीज के बारे में बताने में?
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं शुभेंदु, आपने बिल्कुल सही बोला, इसमें मैं अपने टीचर्स को बिल्कुल भी गलत नहीं बोलूंगी। वो लोग भी कॉन्शियस हो जाते होंगे क्योंकि हमारा कल्चर ही ऐसा है।
हम्म हम्म
उनको भी लगता होगा कि you know बच्चे क्या सोच रहे होंगे, मैं उनके लिए एक रोल मॉडल हूँ या जो भी हो।
हम्म
बट मुझे लगता है अब जो है जनरेशन, हम लोग ओपन माइंडेड हो रहे हैं और आजकल यंग यंग टीचर्स भी आ रहे हैं।
हम्म
वो इस चीज को अगर उनको बोला जाए तो वो काफी हेल्दी वे में करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
अगर अभी आप देखो जो बीस साल पहले टीचर और स्टूडेंट में रिलेशन था, और अगर आप अभी देखो स्कूल्स में टीचर और स्टूडेंट में, तो काफी अ, बदलाव आया है।
हम्म हम्म हम्म
अब वो टीचर्स में ऐसा कोई स्ट्रिक्टनेस नहीं है, आप स्कूल में बच्चों को मतलब मार नहीं सकते या कुछ you know. हमारे टाइम पे भी I am sure बीस साल पहले भी टीचर्स अच्छी होती थी, बट काफी चेंजेस आ गई एंड I am sure जो यंग टीचर्स होंगे उनको अगर बोला जाए तो वो चीज वो उनको लाइक करेंगे और वो भी इस चीज को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे।
हम्म हम्म
और जैसे मैंने बोला कि हमें अपनी सोच बदलनी चाहिए, अगर हम घर में ही संस्कार ऐसे रखें कि उसको एक टैबू नहीं बना के रखे सेक्स को, बच्चों को बचपन से समझाए कि आपको ऐसे बिहेव करना चाहिए, तो वो भी ऐसे स्कूल में टीचर्स के साथ इस तरह कुछ करेंगे नहीं कि उनको भी अनकंफर्टेबल फील हो।
हम्म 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 तो तुम मुझे एक और चीज बताओ, और तुमने बहुत अच्छी तरीके से ये बात रखा कि सेक्स एजुकेशन का टीचर का कनेक्शन जो है, गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली क्या किया था, पॉर्न पॉर्न साइट्स को बैन कर दिया था, ठीक है?
हम्म हम्म हम्म। हाँ जी। अच्छा।
आफ्टर लाइक ये आपका ये जो ये था rape कांड हुआ, तो उन्होंने उन्होंने ये दिया कि ये पॉर्न जो ये जो देखते हैं लोग, उसके वजह से जो है अ, ये इफेक्ट आ रहा है।
हम्म।
तो तुम इस चीज को क्या लेती हो?
अ, मुझे लगता है कि अ, अगर किसी को करना होगा तो आप बैंड करके रोक नहीं सकते।
हम्म हम्म
तो ये म- मुझे ये लगता है कि इस चीज को बैन करके आप नहीं रोक सकते। उस टाइम पे अगर गवर्नमेंट ने किया होगा तो शायद कुछ सोच के किया होगा कि शायद बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गए थे।
हम्म हम्म हम्म
एक टाइम होता है ना कि तब बहुत ज्यादा हो रहा था, उन्होंने भी कुछ अच्छा सोच के किया होगा।
हम्म
बट हाँ, मैं ये जरूर कहूंगी कि आप अ, बंदिश में किसी को रख नहीं सकते।
हम्म
आप जितना रोकोगे वो छुप छुप के या कोई और तरीके से जरूर करेगा।
हम्म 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 हम्म।
तो इस चीज को बैन करके कुछ फायदा नहीं है।
तो तुम्हारा ये कहना है कि अगर मानसिकता ही सही नहीं है तो आप क्या कर सकते हो?
बिल्कुल, बिल्कुल, हमें वो बेस अपना स्ट्रॉन्ग करना है। बचपन से ही एजुकेशन अच्छा रखना है एंड ऑल।
हम्म हम्म
और जैसे मैंने बोला कि जैसे टीनेजर हम एंटर करते हैं, उस टाइम पे ही सेक्स एजुकेशन हो या कुछ हो, तो अच्छा लगे कि लाइक बॉयज भी समझे कि हाँ हमारी जो फीमेल्स है, हमारे फीमेल फ्रेंड्स हैं, तो वो कुछ अलग हटके नहीं है, उनको भी रिस्पेक्ट they and all.
हम्म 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 हम्म
और गर्ल्स भी प्रोटेक्टिव फील करे कि हाँ कुछ हो तो हम अपने मेल फ्रेंड्स को अपने साइड ले सकते हैं, वो हमें जज नहीं करेंगे।
हम्म हम्म, हम्म,
You know इस तरह का कुछ माहौल हो जो हेल्दी माहौल, जैसे हम, है ना, बिल्कुल, तो ऐसा ही कुछ हो।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। हम्म। तो तुम्हारे अ, जितने भी जो मेल फ्रेंड हैं, उनकी उनकी क्या सोच है कि लोग अ, ये भी कहते हैं, जैसे हमने सुना है और तुमने भी सुना होगा कि मैं सबको नहीं बोलूंगा बट कुछ लड़कियां होती हैं, कुछ लोग होते हैं ऐसे बोलते हैं कि सारे लड़कों की यही आदत है, ऑल बॉयज are same.
हाँ जी। हम्म हम्म। <chuckles> नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
तो इसमें क्या कहना चाहती हो तुम?
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल भी नहीं, सारे बॉयज बिल्कुल भी ऐसे नहीं है। अ, खैर हम जैसे मैंने बोला कि आप और मैं, हम शायद लकी है कि हम लोग अच्छे माहौल में पले बड़े हैं।
हम्म हम्म।
जैसे आपके घर में भी आपके पिताजी डॉक्टर है, तो you know मेरे भी you know अच्छी अपब्रिंगिंग हुई है जहाँ भेदभाव नहीं किया गया।
बिल्कुल सही बात है। जी जी।
तो मेरे तो जितने भी मेरे आसपास मेरे कजन ब्रदर्स वगैरह ले लो, मेरे दोस्त ले लो, तो वो खुद भी बहुत डिस्टर्ब फील करते हैं और वो ऐसा कुछ होते हैं तो हमें इंकरेज करते हैं कि नहीं तुम लोग ऐसा करो।
जी जी। हम्म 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 हम्म,
अगर हम कभी घबराते या कुछ अगर हमें लगता है, जैसे अम, मैंने एक बार फेस किया था अपने ऑफिस में ही कुछ, जहाँ पर मुझे लगा था कि इस इंसान की कंप्लेन करनी चाहिए, उसने कुछ ईव टीजिंग टाइप ही कुछ था, तो इनफैक्ट आप बिलीव नहीं करोगे, मेरे मेल फ्रेंड्स ही थे जिन्होंने मुझे बोला था कि तुम कैसे चुप रह सकते हो, तुम आगे जाओ, हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे।
अच्छा। हम्म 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 हम्म
तो जब आप लोगों को पता होता है, you know आजकल लोग इंटेलिजेंट है, जब लोगों को लगता है कि ये इंसान सच्चा है तो वो सपोर्ट करेंगे, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो।
हम्म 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 हम्म।
और अ, तुमने ये जो ऑफिस वाली बात की है, ये चीज़ मैंने देखा है कि और मैंने सुना भी है काफ़ी कि ये चीज़ अ, आपके इंडस्ट्रियलाइजेशन में है, हर चीज़ में है।
हम्म हम्म।
लाइक आप काम करने जाते हो तो वहाँ पर है, लड़कियाँ सेफ नहीं महसूस करती हैं। आप कहीं भी बाहर जा रहे हो, जैसे कि तुमने बताया, वहाँ लड़कियाँ नहीं सेफ कर रही है, महसूस कर रही हैं। तो ये जो मानसिकता है, ये जो सिकनेस है, इसको तुम बाहर उन लोगों को कैसे कंट्रोल करोगी जो ऑलरेडी इतने पढ़े लिखे हैं लेकिन फिर भी ऐसी हरकतें करते हैं, जिनको पता है कि ये सब ये सब चीजें करने का गलती है, मतलब गलत है एंड नहीं करना चाहिए, बट वो होती है एक बेशर्मी होती है, बेहयाई होती है जो, तो उनको, उनके लिए तुम कैसे कहोगी, क्या तुम बोलना चाहोगी एज अ लड़की?
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। सिकनेस, हाँ। हाँ जी शुभेंदु, मैं यही कहूंगी कि गलत चीज मत सहो। अगर आपको कुछ भी लगता है आप शर्माओ मत।
हम्म हम्म
अगर आप डर रहे हो या शर्मा रहे हो कि यार लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में, मैं बदनाम हो जाऊंगी या मेरे आगे you know शादी की प्रॉब्लम होगी या मेरे घर वालों पे उंगली उठाएंगे, ऐसा मत करो।
हम्म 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 हम्म
यही करके क्राइम बढ़ता है। अगर आपने किसी को ऐसे छोड़ दिया, उस बंदे में और कॉन्फिडेंस आ जाएगा और वो आपको जिस जैसे परेशान किया और दस लोगों को करेगा।
हम्म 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 हम्म।
तो सहो मत, कुछ भी हो गलत हो, मत सहो, आप स्टेप लो जो भी होता है। चाहे अगर आपको हाँ पुलिस को अप्रोच करना है।
वही बात है कि हाँ हाँ, वही बात है कि अगर आप बोलोगे नहीं तो वो बात बढ़ती जाएगी।
हम्म,
वो बात आज तुम्हारे साथ हुई है, वो किसी और के साथ होती जाएगी और ऐसे ही, हाँ, और वो आगे जाके एक हादसे में कन्वर्ट हो जाती है।
एग्जैक्टली। और दस लोगों के साथ होगा, हाँ बिल्कुल। एग्जैक्टली, ऐसे ही क्रिमिनल्स का कॉन्फिडेंस बढ़ता है।
हम्म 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 हम्म। तो तुमने क्रिमिनल सोच की तो है ये बात, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ एक और चीज, और मैं तुमसे अब अ, तुम्हारा ज्यादा टाइम नहीं लूंगा और मैं तुमसे कुछ चीजें, ये कुछ क्वेश्चंस बहुत ही खास खास पूछना चाहता हूँ।
बिल्कुल। हम्म हम्म। कोई नहीं। बिल्कुल।
और अगर तुम्हें मौका मिलता है कि तुम अपने प्रधानमंत्री से रिक्वेस्ट करती हो, जो कि बहुत बड़ी चीज, नरेंद्र मोदी जी भी काफी काम करते हैं, उन्होंने काफी काम किया है लोगों के लिए, अ, तो हमारे प्रधानमंत्री से अगर तुम्हारी मुलाकात होती है तो आप, हाँ हाँ, तो आप क्या बात रखना चाहेंगे उनके सामने, एक लड़की होके और उन लड़कियों की आवाज बन के जो अपनी बातें रखना चाहती हैं और बताना चाहती हैं कि वो किस दर्द से गुजर रही हैं।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी। आई विश ऐसा हो। <laughs> मैं यही कहना चाहूंगी, अगर ऐसे मेरे प्रधानमंत्री जी से मुलाकात हो कि प्लीज ये rape केसेस का जरूर कुछ कीजिए।
हम्म
अभी इंडिया को लोग वर्ल्ड वाइड जानने लगे हैं, बहुत अच्छी चीजों के लिए जानने लगे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और इस चीज के लिए भी हो कि बाहर भी लोगों को फील ना हो कि जो चीज है, जैसे मैं अपने कजन्स वगैरह से सुनती हूँ जो मतलब अब्रॉड में, विदेश में रह रहे हैं, इंग्लैंड में रह रहे हैं एंड ऑल, तो ऐसे है कि वहां पर लोगों में बातचीत होती है कि इंडिया में ऐसे माइनर के साथ rape हो जाता है, या ये चीजें हैं वहां पर। तो ये चीजें में हम इम्प्रूव करें और हम लोगों को बता सके कि नहीं, इंडिया में लड़कियां सेफ है। तो बस कुछ नहीं, बस लॉ स्ट्रिक्ट करो। और मैं ये कहूंगी कि ये जो ट्रायल्स होते हैं ये लंबे ना चले। जैसे निर्भया के जो मदर थी आशा देवी, तो आशा मैम को कितना you know वो बेचारी आठ साल तक अपनी बेटी के जस्टिस के लिए मतलब कितना सफर किया होगा उन्होंने। सोचो, एक तो ऐसा हादसा हुआ, उसके बाद आठ साल और। तो यही चीज जितनी जल्द में इंसान को जस्टिस मिले, किसी के साथ भी अगर कुछ ऐसा खराब हो जाए तो उसको जल्दी से जस्टिस मिले, डिले ना हो। ये जस्टिस हमारे यहाँ पर मिलने में बहुत टाइम लग जाता है, तो ये ट्रायल जो है वो जल्दी हो, लॉ स्ट्रिक्ट हो और जल्दी हो, जो भी डिसीजन लेना हो गवर्नमेंट को।
हम्म, बहुत अच्छा आपने बोला है इस चीज के लिए। और मैं बस रिक्वेस्ट करूँगा कि होप ये आपकी बातें जो है प्रधानमंत्री तक जाए, उन लोगों तक जाए जो इस देश को चलाते हैं, और आपकी बात इस बात को समझने कि एक बेटी ने ये मांग उठाई है कि उसको अगर आप चाहते हो कि वो सरवाइव करे, वो रहे इस कंट्री में, इंडिया में हमारे, तो ये सब चीजें इम्प्लीमेंट होना चाहिए स्कूल लेवल में, सेक्स एजुकेशन के बारे में, और थोड़ा बच्चों को सिक्योरिटी देना कि कैसे वो अपने आप को बचाए अगर ऐसे केसेस होते हैं, स्पेशली लड़कियों को ट्रेन करना।
बिल्कुल, बिल्कुल। एग्जैक्टली, ना डरे, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
हम्म।
एंड Nandita, मेरे को एक और सवाल आपसे बहुत इंपॉर्टेंट पूछना है कि आज आप एक फेस बन के आई हैं कई लड़कियों की, वो चेहरा बन के आई हैं, तो आप उन लड़कियों को क्या कहना चाहती है, उस जनरेशन को क्या कहना चाहती है, उन गांव की लड़कियों को क्या कहना चाहती है, उन ऐसे शहरों की लड़कियों को क्या कहना चाहती हैं जो डरती हैं अपनी बात कहने से, जो डरती हैं ये सोचने से कि अगर मैं करूंगी तो क्या होगा, और उस डर से वो बोलती नहीं है।
नहीं, मैं अपने सारी बहनों को यही कहना चाहूंगी कि भगवान ना करे आपके साथ कुछ गलत हो, और अगर कुछ हो जाए तो आप डरिए मत, आप जस्टिस के लिए जरूर लड़िए।
हम्म
जैसे हमारे आर्मी के लोग बॉर्डर में लड़ते हैं, अपनी जान गंवा देते हैं बट सर नहीं झुकाते, तो आप में भी यही एटीट्यूड होना चाहिए कि जस्टिस के लिए आप जरूर लड़िए अगर आपके साथ कोई गलत हो।
हम्म हम्म
और अगर आप ब्रेव बन के रहेंगे तो शायद कोई आपके साथ कुछ गलत करने के लिए हिम्मत भी नहीं करेगा। और अगर आप डर डर के जिएंगे, लोग आपको और परेशान करेंगे।
हम्म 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 हम्म
तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। आप बिल्कुल खुल के जिए, बहुत प्राउड फ़ील कीजिए कि आप एक बेटी होके किसी के घर में पैदा हुए और शादी के बाद कहीं और जाएँगे और खुशियाँ लाएँगे, तो feel very proud about it.
hmm
ऐसा मत सोचिए कि मैं लड़की हो गई हूँ, मुझे कितना कुछ सहना पड़ता है, ऐसे बिल्कुल मत सोचिए। और दूसरे आस-पास जितने भी फीमेल्स हैं, सबको इंस्पायर कीजिए।
हम्म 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 हम्म। Nandita, तुम इस शो में आई और तुमने अपनी बातें इतने अच्छे से रखी and And मुझे इस बात की खुशी है कि तुमने इतना ओपनली हर सवाल का जवाब दिया।
<chuckles> Thank you.
And मुझे इस बात की खुशी ये भी है कि तुम्हारी बातें सुन के, तुम और तुम्हारी बातें सुन के इनफैक्ट उन लड़कियों को बहुत ज़्यादा एक सपोर्ट मिलेगा और वो ज़रूर आगे बढ़ेंगी, अपनी बातें कहने की कोशिश करेंगी।
Thank you. हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। I am sure.
और बहुत ही खुशी होती है जब आ, देश की बेटियां आगे बढ़ती हैं, निकलती हैं, अपनी बातें रखती हैं और इस तरीके के पेचीदा जो कंट्रोवर्शियल जो चीज़ें होती हैं उस सवालों का जवाब देती हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
और तुमने जिस तरीके से जवाब दिया उसके लिए hats off to you and I hope तुम्हारी बातें लोगों तक जाए, लोग सुने और उस सिस्टम तक भी जाए जिनको हम काम लोग सवाल तो करना चाहते हैं पर उनकी वहां तक हमारे सवाल पहुंचते नहीं है। तो न, तो Nandita बोस, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे शो में आने के लिए, the social intercourse में।
बिल्कुल सही। आपको भी बहुत धन्यवाद, मुझे अपने शो में <chuckles> इंक्लूड करने के लिए।
Thank you, thank you Nandita, and I hope कि आपकी जैसी कई सारी Nandita आगे बढ़े और इस तरीके से अपनी बातें रखें बेबाकी से, और मुझे बहुत खुशी होगी कि वो इसी तरह आगे बढ़ते रहे जैसे आप निडर होके आगे बढ़ती जा रही हैं।
हुँ। Thank you Shubhendu, thank you so much.
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। धन्यवाद।